My dear student, हम पढ़ रहे हैं महात्मा गांधी के बारे में और इसमें हम पढ़ने वाले हैं रॉलेट सत्याग्रह के बारे में। रॉलेट सत्याग्रह क्यों चलाया गया, ये एक्ट क्या था, इस बीच में एक मार्मिक घटना घटती है, जलियांवाला बाग हत्याकांड, ये क्यों घटती है, इस एक्ट को क्यों लाया गया, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं आज की क्लास। उन्नीस सौ अठारह के बीच में प्रथम विश्व युद्ध चल रहा होता है, तो उस समय भारतीय क्रांतिकारी जो होते हैं वो चाहते हैं कि इस समय इंग्लैंड जो है वो दूसरी तरफ व्यस्त है, तो क्यों ना हम इन पे कुछ चोट करें, हम कुछ ऐसी वारदात करें, कुछ घटनाएं ऐसी करें, उन, उन उनको नुकसान पहुंचाएं ताकि हम अपना स्वशासन ले सकें, हम अपने देश को आज़ाद करा सकें। तो उस समय अंग्रेज जो होते हैं वो लाते हैं भारतीय रक्षा अधिनियम, डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट, जिसमें यह बोला जाता है कि इस संकट काल में, इस युद्ध काल में आप कोई भी राजद्रोहात्मक कार्य नहीं कर सकते। अगर आप करते हैं, अगर शंका होती है तो आपको जेल दे दिया जाएगा। लेकिन जब उन्नीस सौ अठारह में प्रथम विश्व युद्ध खत्म हो जाता है और इस एक्ट की अवधि मात्र छः महीने रह जाती है, तो अंग्रेज सोचने लगते हैं, उन्हें लगता है कि नहीं, क्रांतिकारी जो हैं वो अभी भी शांत नहीं हुए हैं, इन्हें शांत करने के लिए हम क्या करें। तो वो सर सिडनी रॉलेट, जो इंग्लैंड के एक रिटायर्ड जज होते हैं, उनकी अध्यक्षता में पांच लोगों की एक कमेटी बनाते हैं और उनसे यह कहते हैं कि आप इसी तरह का कोई कानून बनाएं जिससे हम भारतीयों पर शिकंजा कस सकें। तो सर सिडनी रॉलेट जो होते हैं वही लोग सिफारिश देते हैं कि हम लोग इसी कानून को बनाते हैं और इस कानून में आ, हम लोग रखेंगे कि अगर किसी को पकड़ लिया गया तो उसे दो वर्ष की सजा दी जाएगी और उसे कहीं भी अपील करने का कोई अधिकार नहीं होगा। ये एक्ट जब भारत में पास किया जाता है तो भारतीय जनता जो होती है उसके अंदर जो असंतोष भरा रहता है उसका उबाल बाहर निकल आता है। अब हम जानेंगे कि रॉलेट एक्ट सत्याग्रह का तात्कालिक कारण क्या था। तो रॉलेट एक्ट सत्याग्रह का तात्कालिक कारण तो ये एक्ट ही था, इसके अलावा भी बहुत सारे कारण थे। इसके अलावा क्या था कि होम रूल मूवमेंट जो चल रहा था, होम रूल मूवमेंट के अचानक बंद हो जाने से जो उसमें युवा कार्यकर्ता थे, जो युवा क्रांतिकारी थे, उनका उबाल अभी शांत नहीं हुआ। स्वराज पाने का जो उनका लक्ष्य था, उसकी जो उम्मीद थी वो अभी खत्म नहीं हुई थी। इसके अलावा प्रथम विश्व युद्ध के बाद अंग्रेजों ने भारतीयों पर कर का बोझ लाद दिया और महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी कि भारतीय जो थे वो अंग्रेजों से क्षुब्ध हो चुके थे।
तो ये भी कारण थे, लेकिन प्रमुख कारण जो था वो रॉलेट एक्ट ही था। अब जो है रॉलेट एक्ट वो पास कब किया गया? रॉलेट एक्ट पास किया गया अठारह मार्च उन्नीस सौ उन्नीस को। पहले हम जानेंगे कि रॉलेट एक्ट का पूरा नाम क्या था। तो रॉलेट एक्ट का पूरा नाम था anarchical and revolutionary crime act. Hindi में इसे बोलते हैं अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम। जैसा कि नाम से ही प्रतीत हो रहा है कि क्रांतिकारी जो थे उनको उनको रोकना था। रॉलेट एक्ट को अठारह मार्च उन्नीस सौ उन्नीस को पास कर दिया गया। जब यह एक्ट पास किया गया तो महात्मा गांधी जो थे वो बम्बई में थे और उन्होंने एक सत्याग्रह समिति बनाई। उन्होंने कहा कि नहीं, ये काला कानून है और इसके खिलाफ हम बिल्कुल भी नहीं झुकेंगे, क्योंकि इसमें साफ बोला गया था कि अगर आप पे शंका भी होती है तो आपको जेल में डाल दिया जाएगा। तो वो तो किसी पे भी शंका कर सकते थे, किसी को भी जेल में डाल सकते थे। अहिंसा के पुजारी जो गांधी जी हैं उन्हें भी यह समझ में आ गया कि जो अंग्रेज हैं वो किस तरह से भारतीयों का दमन करना चाहते हैं। गांधी जी ने इसके लिए खिलाफत मूवमेंट भी स्टार्ट होने वाला था, जिसका अली बंधु जो थे उसका पृष्ठभूमि तैयार कर रहे थे, और होम रूल मूवमेंट के भी जो लोग थे उनसे भी सहायता ली और एक सत्याग्रह समिति बनाई गई और यह कहा गया कि हम सब जगह जाकर लोगों को इसके बारे में बताएंगे कि ये क्या कानून आया है। लेकिन होम रूल लीग की एक सदस्यता थी। होम रूल लीग की सदस्य एनी बेसेंट को जब गांधी जी ने अपने सत्याग्रह की रूपरेखा को बताया तो उन्होंने अपने कदम पीछे हटा लिए और कहा कि इस सत्याग्रह का कुछ नहीं होने वाला, और उन्होंने गांधी जी को राजनीतिक बच्चा कहा। अब गांधी जी ने यह तय किया कि हम यह सत्याग्रह जो है वो तीस मार्च से शुरू करेंगे। पूरे देश में इसका प्रचार कर दिया गया, बड़े व्यापक तौर पर प्रचार हुआ, लेकिन किसी कारणवश से तीस मार्च को यह सत्याग्रह नहीं हुआ। उन्होंने इसे छह अप्रैल को कर दिया, लेकिन दिल्ली में जो यह सत्याग्रह था वो तीस मार्च को ही शुरू हो गया। तो दिल्ली में यह सत्याग्रह किसने शुरू किया? तो दिल्ली में शुरू किया था तीस मार्च को स्वामी श्रद्धानंद ने वहाँ पे आंदोलन को शुरू किया और ये आंदोलन जो था वो जामा मस्जिद में किया गया। इस सत्याग्रह में हिंदू मुस्लिम एकता बहुत अच्छे तरीके से उभर कर सामने आई। अब ये तीस मार्च से जो है वो कहानी डे बाय डे बढ़ती गई और छह अप्रैल को गांधी जी के आह्वान पर देशव्यापी हड़ताल किया गया। जो कर्मी थे वो अपने काम पे नहीं गए, स्कूल बंद हो गए, कॉलेज बंद हो गए, व्यापारी जो थे अपने व्यापार को बंद कर दिए और इसका बहुत ही व्यापक असर पड़ा। सबसे ज़्यादा असर जो था वो पंजाब में देखने को मिला। पंजाब में क्यों देखने को मिला? क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध में जो सैनिक भर्ती हुए थे उसमें सबसे ज़्यादा सैनिक जो थे वो पंजाब से थे। तो पंजाब के लोगों को यह उम्मीद थी कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद अंग्रेज जो हैं, जैसा कि उन्होंने कहा था कि हम एक उत्तरदायी सरकार लाने की कोशिश करेंगे, और उसके लिए उन्होंने मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम, भारत शासन अधिनियम जो ले आए थे, उस पर उन्होंने अमल तो किया नहीं, बल्कि एक दूसरा एक काला कानून लाकर लाद दिया। पंजाब में ही सबसे ज़्यादा दमनात्मक पद्धति अपनाई जा रही थी अंग्रेजी सरकार के द्वारा, क्योंकि आपने सुना होगा जो गदर मूवमेंट था उसमें पंजाबी जो थे वो बहुत बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे थे और भारत ही नहीं भारत के बाहर भी अंग्रेजों के खिलाफ जो थे क्रांतिकारी मूवमेंट चलाए जा रहे थे। तो अब हम पंजाब पे चलते हैं। पंजाब में इसका व्यापक असर देखने को मिला और गांधी जी को कहा गया कि आप पंजाब आइए। गांधी जी बम्बई से पंजाब की ओर निकलते हैं, लेकिन हरियाणा में एक जगह पड़ता है पलवल, वहाँ पे उनको उसी ट्रेन से वापस बम्बई की ओर भेज दिया जाता है। लेकिन ये खबर फैल जाती है कि गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये खबर एकदम आग की तरह फैल जाती है। उसके बाद से जगह जगह छिटपुट हिंसाएं होने लगती हैं, अंग्रेजों को पकड़ के मारा जाने लगता है, इस तरह की घटनाएं होने लगती हैं। फिर क्या होता है, फिर आठ अप्रैल आठ अप्रैल को ये गांधी जी को ऐसा खबर दिया जाता है कि उनको गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया होता, उन्हें वापस मुंबई भेज दिया जाता है। नौ अप्रैल जो रामनवमी का दिन होता है, उस दिन पंजाब के दो प्रमुख नेता, खासतौर से वो अमृतसर के प्रमुख नेता थे, डॉक्टर सतपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू के द्वारा जो है वो शांति मार्च निकाला जाता है। उनके द्वारा उनके द्वारा इसके विरोध में आ, मार्च निकाला जाता है, लेकिन इन्हें भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब जो है वो जनता जो होती है वो बिल्कुल रोष में आ जाती है, उसके अंदर बिल्कुल उबाल आ जाता है कि नहीं ये जो है, क्योंकि इसमें जिसे भी कैद किया जाता उसे ना तो अपना वकील करने का अधिकार था, ना ही उसे कोई दलील देने का अधिकार था, ना ही कहीं वो जाकर अपील कर सकता था। अब देखिए आज के समय में जैसे आप एक सिंपल आपके बाइक को अगर पकड़ लिया जाता है, आप बिना हेलमेट के जाते हैं तो आप कई तरह के बहाने बनाते हैं, आप दलील देते हैं कि सर मैं बहुत जल्दी में था, मैं हॉस्पिटल जा रहा था, है ना। अगर इससे भी ज़्यादा हो जाता है तो आप दलील अपील करते हैं कहीं, आप अपने लिए वकील भी रख सकते हैं। लेकिन उस समय देखिए कि कैसा था कि किसी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा लेकिन वो कहीं भी अपील नहीं कर सकता, वो कोई दलील भी नहीं दे सकता। तो लोग जो थे वो चाहते थे कि किसी भी तरह इनको छुड़ाया जाए। अब क्या होता है, अब कहानी आगे बढ़ती है। अब तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल के दिन वैशाख पूर्णिमा होता है और पंजाबी जो होते हैं वो वैशाख पूर्णिमा बहुत धूमधाम से मनाते हैं। वहाँ मेला होता है अमृतसर में और अमृतसर में एक जगह होता है जिसे हम जलियांवाला बाग बोलते हैं। तो जलियांवाला बाग कोई बाग नहीं है, वहाँ पेड़ पौधे वाले बाग नहीं है, वो एक जगह है, उसमें जाने के लिए एक ही रास्ता है सिर्फ, और उसमें क्या है तो एक कुआं है और एक मंदिर है। वहाँ पे एक हंसराज नाम का आदमी जो होता है वो सभा को बुलाता है। वो सभा को बुलाता है कि कैसे इस रॉलेट एक्ट पे क्या किया जाए, इसके लिए बुलाई जाती है। हालांकि ये जो हंसराज होता है इसे देशद्रोही बोला जाता है और ये बाद में आगे चलकर सरकारी गवाह बन जाता है। अब क्या होता है कि जब वहाँ पे सभा बुलाई जाती है, बहुत लोग इकट्ठा होते हैं। उस समय अंग्रेजों ने पता नहीं कब बिना लोगों को बताए यह कहा होता है कि हमने यहाँ मार्शल लॉ लगाया है। मार्शल लॉ का मतलब क्या होता है कि आप बहुत सारे लोग इकट्ठा होकर एक जगह इकट्ठा होकर आप कोई काम नहीं कर सकते, लेकिन आपने यह कौन सा कानून बनाया जिसकी जानकारी जनता को है ही नहीं। अब जनता जो है वो इकट्ठा हो जाती है जलियांवाला बाग में। उसके बाद से पंजाब के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं उस समय वो ओ डायर होते हैं, वो अमृतसर के जो हेड रहते हैं आर डायर, उनको आदेश देते हैं और बोलते हैं कि आप जाइए और वहाँ देखिए कि क्या हो रहा है। जब आर डायर वहाँ पहुँचते हैं अपने गोरखा रेजिमेंट को लेकर, तो वहाँ बैठी भीड़ पर बिना किसी चेतावनी के जब तक कि बंदूक का असला खत्म नहीं हो जाता तब तक अंधाधुंध फायरिंग की जाती है। यह मार्मिक घटना पूरे देश को झकझोर देती है, क्योंकि इसमें लोग जान बचाने के लिए उस बाग में जो कुआं होता है उसमें कूदते हैं। आप, आप सोचिए कि उस कुएं में जो आदमी पहले कूदा होगा, उसके बाद दूसरा कूदा, तीसरा कूदा, जो पहले कूदा होगा उसकी मृत्यु कैसे हुई होगी। और अंधाधुंध गोली चलाई गई। उसमें महिलाएं थी, बच्चे थे, बूढ़े थे, सभी लोग थे, क्योंकि उस दिन बैसाख पूर्णिमा का दिन था तो लोग मेले में भी गए थे। मेले में जाने के कारण वो वहां भी गए थे। इतनी बड़ी घटना कर देने के बाद भी अंग्रेज जो थे उन्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं आई और उन्होंने इसके बाद भी दमनात्मक प्रक्रिया जो थी अपनी उसे जारी रखा। अब इस इस घटना के बाद जो है वो भारतीयों ने क्या किया, अब इसके बारे में हम जानते हैं। इसके बाद से, इस घटना के बाद गांधी जी ने अपनी केसरे हिंद की उपाधि वापस कर दी। रविंद्रनाथ टैगोर ने अपने सर नाइटहुड की उपाधि को वापस कर दी। इसके अलावा जो शंकर नायर थे उन्होंने विधान परिषद से इस्तीफा दे दिया। मैं ऐसी सरकार में रहकर क्या करूंगा जो इस तरह का व्यवहार करती है। अब गांधी जी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। गांधी जी वैसे भी हिंसा नहीं करना चाहते थे, लेकिन इतनी हिंसा हो चुकी थी कि गांधी जी ने इस सत्याग्रह को वापस ले लिया अठारह अप्रैल। इस हत्याकांड की भारत सहित पूरे देश में चर्चा हुई और यह भारतीयों के द्वारा दबाव बनाया गया कि इसमें जो दोषी है उन्हें सजा दी जाए। इसके लिए अंग्रेजों ने विलियम हंटर के अध्यक्षता में हंटर आयोग बनाया। आप हंटर आयोग और हंटर कमेटी में कंफ्यूज नहीं होइएगा। हंटर कमेटी जो है वो शिक्षा के लिए बनाई गई थी और ये जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए बनाई गई थी। इसमें तीन सदस्य भारतीयों को रखा गया और पांच सदस्य अंग्रेजों को रखा गया, कुल मिलाकर आठ सदस्य रखे गए। इस आयोग ने यह माना कि नहीं, जो ये लोग थे वो मार्शल लॉ का उल्लंघन कर रहे थे, इसलिए डायर ने जो है वो गोली चलाई। उसे बिल्कुल ही क्लीन चिट दे दिया गया। यहाँ तक कि उसे लंदन में बुलाकर पुरस्कृत भी किया गया। जब ये चीज़ भारतीय नेताओं ने देखी तो मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में कांग्रेस ने भी अपनी एक कमेटी बनाई ताकि हम जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में एक्चुअल में पता कर सके कि कितने लोग मरे हैं, क्योंकि सरकारी आंकड़े में उन्होंने लगभग चार सौ लोगों को मृत बताया और बारह सौ लोग को घायल बताया। जबकि जब कांग्रेस ने अपने आयोग को गठित किया और इसमें पता चला कि नहीं, लगभग सोलह सौ लोगों की जान गई है और चार हजार लोग घायल हुए हैं। ये थी जलियांवाला बाग हत्याकांड और रॉलेट एक्ट की कहानी। रॉलेट सत्याग्रह जो था इसने महात्मा गांधी को भारतीय राजनीति में प्रवेश करा दिया बिल्कुल ही, और एक बड़े मंच पे उनका पदार्पण हुआ। जो आर डायर और ओ डायर है वो लंदन चले जाते हैं। लंदन में उन्हें पुरस्कृत किया जाता है इस कुकृत्य के लिए। आर डायर जो होते हैं वो उन्नीस सौ सत्ताईस में उनका देहांत हो जाता है, लेकिन ओ डायर को सरदार उधम सिंह के द्वारा उन्नीस सौ उन्नीस के इक्कीस साल बाद उन्नीस सौ चालीस में वो इंग्लैंड जाकर उनकी हत्या करते हैं। अभी हाल ही में सरदार उधम सिंह पर एक पिक्चर बनी है जिसमें विक्की कौशल जो है वो उधम सिंह का किरदार निभा रहे हैं। आप इस मूवी को देखिए, आप मेरे वीडियो को भी देखिए। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप मेरे वीडियो को लाइक करें, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।